आप सड़क की हालत देखिए, ये बच्चों के लिए प्रॉब्लम है, किसानों के लिए प्रॉब्लम है, अधिकारियों के लिए प्रॉब्लम है, स्कूल के टीचर के लिए प्रॉब्लम है, लेकिन पंद्रह साल से किसी की नज़र इस पे नहीं जा रही है।
नमस्कार, Sitamarhi LIVE आप देख रहे हैं। बिहार में इस वक्त पंचायत चुनाव का दौर चल रहा है। पंचायत चुनाव को लेकर के तरह तरह के दावे और वादे हो रहे हैं। इस वक्त हम Manik Chowk दक्षिणी पंचायत के भवानीपुर गांव में खड़े हैं और ये जो देख रहे हैं ये एक ग्रामीण सड़क की तस्वीरें हैं। मेरे साथ यहाँ पर बहुत सारे ग्रामीण भी खड़े हैं पीछे अपनी समस्या को बताने के लिए। आ, ये बताइए आप कि आ, कितने वर्षों से ये ऐसी सड़क है यहाँ पर?
ये एक्चुअली स्थिति यहाँ के ये निवासी हैं इस गांव के, मैं यहाँ का प्रत्याशी हूँ, लेकिन ये एक्चुअली स्थिति ये बताएंगे कितने सालों से, बताइए चाचा।
हाँ।
ये बहुत दिनों से स्थिति बना हुआ है, पचासों बरस का एक सौ ये गांव जिस दिन से है उस दिन से इस रूप में नहीं था, लेकिन वर्तमान रूप इसका बिगड़ा हुआ है। क्योंकि इस जगह लोग को निकासी के लिए जो देख रहे हैं नीचे पानी और कीचड़ है, और इस कीचड़ और पानी से लोगों को निकालना संभव नहीं है। ये ये आम ग्रामीण बगल में ही कुछ दूरी पर प्राथमिक मध्य विद्यालय है, जिसमें करीब करीब 500 से अधिक बच्चे पढ़ते हैं। शिक्षक भी छः सात है, वो भी जा रहे हैं। इसके अलावे दर्जन भर आवासीय मकान है जहां बहू बेटी भी रहती है, और सारे लोगों का निकास मवेशी से लेकर के और जो भी संसाधन खेती बाड़ी का है, सभी लोगों का ये मुख्य मुख्य गेट कहिए, गेट ऑफ इंडिया जैसे होता है ना, वैसे इस गांव के इस सरेह में जाने के लिए मुख्य मार्ग का प्रवेश द्वार है, जहां पर स्थिति आप देख रहे हैं।
कितने कितने दिनों से सड़क की दुर्दशा है?
ये ये दुर्दशा तो फिलहाल दस पंद्रह वर्षों से इसकी हालत बदतर है। पहले इस स्थिति में नहीं था, ये कच्ची सड़क था, लेकिन फिर भी लोग निकलता था और गाड़ी घोड़ा वगैरह चला जाता था। लेकिन फिलहाल इधर गड्ढा होने से और नहीं बनाने के वजह से निगरानी और इस पर ध्यान सरकार का हो, जनप्रतिनिधि का हो या जिनका हो, जिनके कमी से ये समस्या बना हुआ है, आज आज आप आंखों से देख रहे हैं। इसलिए ग्रामीण, आम ग्रामीणों का मांग है जो ये सड़क बने और सुधार हो चुकी है। हम मतदान तुरंत वोट होने वाला है, वोट बराबर, चूँकि लोकसभा का भी चुनाव होता है, विधानसभा के चुनाव होता है, पंचायत का भी चुनाव होता है, लेकिन कि, किसी भी पदाधिकारी का गाड़ी बूथ तक नहीं पहुंच पाता है। यह बड़ा ही दुर्भाग्य और खेद की बात है। इस संबंध में बराबर जनप्रतिनिधियों से आश्वासन मिलता रहा जी अब हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, लोग प्रतीक्षा करते रहे, लेकिन आज तक प्रतीक्षा में ही है, यह इसका निर्माण नहीं हो सका।
ये ये बताइए आप मुझे ये बताइए कि ये सड़क की स्थिति इतनी दुर दुर्दशापूर्ण है, क्या आपका कहना है इस पर, क्या अब तक हुआ है?
हमारा कहना है कि ये तो पंचायत प्रतिनिधि जितने हैं विचार करके कोई भी फंड से बन जाना चाहिए। बच्चा सबके बहुत कठिनाई है स्कूल में आने जाने में। उसके बाद इस साल जो है खेती में कदवा में भी दिक्कत हुआ है किसान के, जो बगल बगल से लेकर गया है वहाँ कदवा के लिए।
और सब कुछ तो बाबा कहिए चुके हैं, हम क्या कहें विशेष।
ये बताइए कि ये सड़क जो है आ, इस स्थिति में होने का कारण क्या लग रहा है आपको?
लग रहा है जो सरकार जो सरकार उस पर तैयार अथी हो तो करे उसको नहीं हो तो बहुत किसान तो बहुत अलग बलग से हर बैल अपन लेकर दूसरा दूसरा के खेत में है अपना अथी करके लेकर जा गया खेती किया। और इधर रो इस जा, जाम हो गया रोड पर।
ये ये बताइएगा मुझे कि यहाँ पे ये इलेक्शन होने वाला है।
जी।
आ, बूथ भी सुने हैं स्कूल में बनता है हर साल हर चुनाव में बूथ बनता है।
जी।
तो अधिकारी वगैरह कैसे जाते हैं वहाँ पे?
राहुल जी, यही दुख की बात है, अधिकारी वहाँ जब तक पहुँचे उससे पहले जो खेल हो रहा होता है उससे लोग सचेत हो जाता है। आप सड़क की हालत देखिए, ये बच्चों के लिए प्रॉब्लम है, किसानों के लिए प्रॉब्लम है, अधिकारियों के लिए प्रॉब्लम है, स्कूल के टीचर के लिए प्रॉब्लम है, लेकिन पंद्रह साल से किसी की नज़र इस पे नहीं जा रही है। अब क्यों नहीं जा रही है इसका जवाब न जनता के पास है न प्रतिनिधि के पास है। लेकिन ये सच है, ये जानते हैं, ये जाति, ये जो सड़क जा रही है वर्ल्ड इंडिया नाम की एक जगह है, नाम सुनिए, वर्ल्ड इंडिया, वहाँ जाती है और वर्ल्ड इंडिया जाने वाली सड़क का हाल देखिए। सवाल यह है कि यहाँ इससे आगे पचासों घर है और अगर शादी होती है, बहुएं जब जाती है तो यहाँ से पैदल जाती है। बात यह भी है कि अगर ये लोग यहाँ अपना दरवाज़ा बंद कर दें तो इस कीचड़ से जिसमें जिसमें ट्रैक्टर फंस जाता है उस दलदल में बच्चे जाएंगे। मैं जाने की हिम्मत नहीं जुटा रहा हूँ क्योंकि मैं उस दलदल में फंस जाऊंगा। और जो है क्या कीचड़ में दिखाता हूँ तो वहाँ जाता हूँ, इस दलदल में मैं फंस जाऊंगा, नहीं जाने की हिम्मत हो रही है। लेकिन इस पर किसी की नज़र नहीं है राहुल जी, क्या कहेंगे? और जब आप कहते हैं कि इस तरह की चीज़ होनी चाहिए, लोग कहते हैं पॉलिटिक्स करता है। मैं कह रहा हूँ मैं पॉलिटिक्स नहीं कर रहा हूँ। ये इन लोगों की जरूरत, चाचा बताइए, इन लोगों की ज़रूरत है कि नहीं ये रोड?
बहुत बहुत ज़रूरत है बहुत गनीमत है सर बहुत बहुत
बिल्कुल ज़रूरत है ना मुखिया करता है ना सरपंच करता है कोई कोई अधिकारी है कोई इस पर ध्यान नहीं दे रहा है।
बहुत तकलीफ़ है बहुत कष्ट है।
हम लोग को बहुत तकलीफ़ हो रहा बहुत है पशु जाने में पोखर में।
और अगर आप कहें कि अगर आप कहें कि ये कैसे हो सकता है, राहुल जी बहुत आसान है, आगे रास्ता सही है, सिर्फ इतने दूर की बात है। मनरेगा से जो पैसा आता है उससे आप मिट्टीकरण करवा सकते हैं, आप वेस्टेज जो होता है चिमनी का उसको डलवा के यहाँ पर थोड़ा सा आने जाने तक आप रास्ता दिलवा सकते हैं। बहाना एक हज़ार है, बहाना यह है कि वो नहीं बनने देता है, ये नहीं बनने देता, एक हज़ार बात आपको कह के समझा दिया जाएगा।
अभी अभी ये रास्ता निजी ज़मीन से संचालित हो रहा है क्या?
जी नहीं
नहीं बिहार सरकार।
हाँ।
जी, ये ये लोग बताएंगे, जहां तक मुझे पता है निजी जमीन का कुछ मसला होगा, लेकिन रास्ता यहाँ सरकारी है।
न बिहार सरकार है। नहीं नहीं निजी ज़मीन तो यही सब घुसता है सर।
नहीं नहीं हम ये बोलने हम हम ये बोल
आइए इधर
नहीं रोड
रहे हैं
आइए।
पर्याप्त है।
हम ये बोल रहे हैं कि अभी वर्तमान में जो लोग आ रहे हैं ये निजी ज़मीन से होकर के आ रहे हैं क्या?
निजी ज़मीन
बिल्कुल, अभी जो वर्तमान
हाँ ये ये नहीं आ रहे हैं।
ऊपर ऊपर वहाँ है ऊपर में।
अभी जो आ रहे हैं वो लोग पूरा निजी जमीन से आ रहे हैं। देख रहे हैं आप, उन्होंने अपना ईंटा उटा बिछा रखा है।
ये भरपूर सरकारी ज़मीन है।
क्योंकि स्कूल बच्चे जाते हैं तो उनको भी अपना ये है कि सारे बच्चे स्कूल जाते हैं, ग्रामीण सारे हैं, तो वो नहीं ऑब्जेक्शन लगा रहे हैं। लेकिन कई बार ऐसा हुआ है कि जैसे आपसे हमारी लड़ाई चल रही है या कुछ मसला ऐसा है तो उनको दिक्कत होती है।
ये चीज़ है।
और बड़ी गाड़ियाँ भी अंदर नहीं जा पाती होंगी।
अरे छोटी गाड़ी छोटी आप इस पर मोटरसाइकिल चलाइए कहियो गिर जाइएगा।
छोटको गाड़ी नहीं आई स्कूल के स्कूल सर
बड़ी गाड़ी का छोटी गाड़ी साइकिल इसमें ले लेके आइएगा तब गिर जाइएगा। आप बड़ी गाड़ी बड़ी गाड़ी का तो सोच ही नहीं सकते आप।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट। हमरा जे स्कूल के चावल अबैत है ओ गाड़ी यहाँ रुकैत है।
ट्रैक्टर पर जाए छै गाड़ी पर बैठल।
आ हम साइकिल से ले आई छी स्कूल में बीस बेर बीस गो अगर बोरा तऽ साइकिल पर उठे के।
ये स्कूल के रसोईया है।
अच्छा।
हाँ इनसे पूछिए कि क्या हालत होती है।
साइकिल पर पूरा बोरा यहाँ से लाद के ले आई छी जब यहाँ बोरा चावल उतार दैया तो पूरा साइकिल से लाद के ले आई छी हम सब वहाँ स्कूल तक।
और रोड के जितना इसमें सर होता है वो उसमें से हम दे
कोई अधिकारी देखने नहीं आता है ये सब?
ना ना।
इसमें कमेगा तो हम देगा। जितना कमेगा से हमारे में जितना अथी बनेगा
आप ये ये बताइए कि अभी बिहार में चुनाव चल रहा है, पंचायत चुनाव आपके ग्राम पंचायत में चल रहा है, तो क्या यहाँ के प्रतिनिधि जो वर्तमान में रहे हैं वो नहीं आए आपसे एक बार भी देखने इस सड़क पर बात करने के लिए?
जी ना एक बार हुआ तो एनाहिते हो गया नहीं किया
कभी नहीं आए?
कहता है भर देगा भर देगा भरता नहीं है।
नहीं तो कहता है जो होगा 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 ना।
क्या कहा गया था आपसे?
ये भरेंगे आएगा आएगा वो करता नहीं है बस पैसा एक दो टराली गिरा के बस पैसा निकाल लेता है मुखिया चल जाता है।
राहुल जी सबसे बड़ी बात बताऊँ ये यहाँ के वार्ड है।
अच्छा वार्ड
और इनका घर भी इसी रास्ते में है।
वार्ड पार्षद है आप, आप बताइए कि ये कैसी स्थिति है सड़क की और इसका निदान कैसे क्यों नहीं हुआ अभी तक ले?
हम तो चाहते हैं सर आपको मीडिया के माध्यम से मैं कहना चाहता हूँ जो हमारे महारानी स्थान से स्कूल से लेकर वर्ल्ड प्लांटेशन तक जो रोड जाती है हम प्रशासन से प्रखंड विकास पदाधिकारी से और अंचला पदाधिकारी से रिक्वेस्ट करते हैं जिस रोड के बहुत दिनों से रोड जर्जर है है ना?
हम्म हम्म।
बराबर अब यहाँ का मुखिया जो जनप्रतिनिधि होते हैं हमने रिक्वेस्ट किया जे जो हमारे रोड है जो चालू रोड है जिन्हें दस फीट हो बारह फीट हो
सर ये रोड जर्जर नहीं है, ये रोड ही नहीं है।
नहीं नहीं रोड ही नहीं है जिस तरह से रोड नहीं है यहाँ हमारी मैंने पाँच से छः सौ बच्चा हमारी जो माने गाँव का भविष्य है उसको देखते हुए जब यहीं बरसात आता है तो हमारा बच्चा इस स्कूल में जा नहीं पाते हैं।
जी।
हमारे दस से पचास से साठ घर हैं वो हमारे जो हम बहू बेटियाँ हैं हमारे जो गाँव का जितना ग्रामीण है हमारे जो खेती बाड़ी होता है उसकी बहुत कठिनाइयाँ होती हैं। हम लोग भी जाते हैं हमारे घर बगल में है लेकिन हम भी इस मैंने रोड से नहीं निकल पाते हैं। देखिए सर कितनी रोड जो है ये रोड की हालत बहुत गंभीर हो चुका है। यानी जा नहीं पाते हैं इसमें जब ट्रैक्टर आया था तो लमसम फंस गया था।
कितने दिनों से ऐसी स्थिति है?
फिर लमसम में रखिए ना तो तीस चालीस साल से ही है जिस समय हमारा वो एज लमसम पैंतीस है लमसम चौंतीस पैंतीस साल है।
आज़ादी के बाद से यहाँ पे ये सड़क नहीं बनाए कभी?
जी लमसम हमको लगता है जब से हम यहाँ मैं हैं हमसे लमसम लगता नहीं है जो यहाँ रोड मैंने कोई यहाँ जनप्रतिनिधि प्रखंड में
राहुल जी
क्या आप लोग तो बहुत उम्र उम्र दराज है, क्या
सर यहाँ सुनिए सर सुनिए यहाँ।
हाँ एक बार बना।
आज़ादी के बाद से कभी सड़क नहीं बनाया है?
ना बना है मगर एक बारी रोक दिया गया। मट्टी पड़ा मैं हम मट्टी से ना ना कभी नहीं कभी कभी नहीं।
मिट्टी से भरा है, पक्की सड़क कभी नहीं बनी है, कभी नहीं बनी है। आज़ादी के बाद से पक्की सड़क कभी नहीं बनी है।
कभी नहीं ना कभी नहीं कभी
राहुल जी बात
तो क्या कह रहे थे आप बताइए आगे।
सर हम कह रहे थे जो हम अपने प्रखंड विकास अधिकारी मैंने ग्राम पंचायत के मुखिया से भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं जो यह जो हमारे छोटा प्रतिनिधि जैसे हमारे ग्राम पंचायत के मुखिया जी हुए जैसे हमारे मैंने मैंने जो हमारे प्रखंड का जो हमारे विधायक जी हुए हमारे जिला का जो है मेरे एमपी साहब हुए सबसे हम लोग जितना ग्रामीण जब वोट के समय आते हैं हमारे ग्रामीण सब मैंने सब मिलकर प्रार्थना करते हैं कि ये रोड को बना दीजिए जो हमारे शिक्षक हमारे बच्चे।
फिर भी आपके प्रार्थना के बावजूद नहीं सड़क बना है।
जी नहीं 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 बन पाया है। जी हमारे ग्रामीणों के मैंने मैंने प्रार्थना के बावजूद भी रोड।
आप बताइए आप क्या कह रहे थे?
मैं ये कह रहा हूँ कि ये देखकर आपको ये लगता है कि ये सड़क है।
ये बिहार, मैं किसी मुखिया पर या किसी किसी पर दोषारोपण नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जनप्रतिनिधि जो भी है, विधायक है, सांसद है, सब वोट लेने आएगा, एक एक बच्चे के पास जाएगा, वोट लेना लेने जाएगा। इस सड़क पर आज तक नजर क्यों नहीं किसी की पड़ी? क्या वो लोग ये मान के चलें कि सड़क है ही नहीं? जिस सड़क से लगभग एक हजार बच्चे डेली पढ़ने जाते हैं और आते हैं, उस सड़क पर किसी की नज़र क्यों नहीं पड़ी?